हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। चलिए कंटिन्यू करते हैं अपना डिस्कशन, जिसमें हम लोग डिस्कस कर रहे हैं History of Medieval India के बारे में, मध्यकालीन भारत के इतिहास के बारे में। तो देखें, हम लोग बात कर रहे हैं पाल वंश के बारे में। देखिए, इससे पहले वाला डिस्कशन में हम लोगों ने बात की थी पाल वंश के एक शासक के बारे में जिसका नाम है धर्मपाल, राइट। और आज हम लोग बात करेंगे पाल वंश के अगले शासक के बारे में जिसका नाम है देवपाल। देवपाल जो है वो धर्मपाल के ही पुत्र हैं, राइट। तो देवपाल से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं आज के डिस्कशन में हम लोग कवर करेंगे। तो देखें, देखिए जो देवपाल है इसका जो शासनकाल है वो है 810 AD से लेकर 850 AD तक, तो आपको याद रखना है। देखिए जो देवपाल हैं वो वो पाल वंश के सबसे शक्तिशाली शासक हुए हैं, राइट। इनका जो शासनकाल है वो पाल वंश का गोल्डन पीरियड है, राइट। पाल वंश के चरमोत्कर्ष का युग है जो देवपाल का शासनकाल है, तो आपको याद रखना है। इनकी मृत्यु के बाद में देखिए होता क्या है, देवपाल की मृत्यु के बाद में जो पाल साम्राज्य है उसमें अव्यवस्था, राजनीतिक अव्यवस्था उत्पन्न हो जाती है, राइट। और ये चलेगी आपका 850 AD से लेकर 988 AD तक, याद रखना है आपको। और इस बीच बहुत सारे शासक बनेंगे पाल वंश के जो कि इतने योग्य शासक नहीं होंगे, जैसे कि नारायण पाल बनते हैं जिनका शासनकाल है 854 से लेकर 914 AD तक। उसके बाद में राज्यपाल शासक बनते हैं जिनका शासनकाल है 915 AD से लेकर 950 AD तक, राइट। उसके बाद में गोपाल द्वितीय, राइट, गोपाल द्वितीय पाल वंश के शासक बनते हैं जिनका शासनकाल है 950 AD से लेकर 960 AD तक। और उसके बाद में विग्रहपाल द्वितीय ये शासक बनते हैं पाल वंश के, इनका शासनकाल है 960 AD से लेकर 988 AD तक। तो ये जो शासनकाल है इसको हम बेसिकली कह सकते हैं ये पाल वंश के पतन का काल है। इस काल के दौरान जितने भी शासक बने हैं पाल वंश के, सारे के सारे ही अयोग्य थे, राइट। देखिए ये जो विग्रहपाल द्वितीय हैं इसके बाद में जो शासक बनेंगे उनसे शुरू होगा पाल वंश का द्वितीय चरण, राइट, जिसको सेकंड Pala Empire भी कहा जाता है, राइट। पाल वंश का दूसरा चरण, उसके बारे में अभी हम लोग बात करेंगे। तो देखें तो देखें ये जो देवपाल है इनके बारे में बात करते हैं, इनसे संबंधित जो इंपोर्टेंट फैक्ट्स हैं उनको डिस्कस करते हैं। देखें, देखिए जो देवपाल हैं ये Pala Empire के सबसे शक्तिशाली शासक हुए हैं, पाल वंश के सबसे शक्तिशाली शासक हुए हैं, तो आपको याद रखना है। देखिए इनके बारे में ये कहा जाता है कि इन्होंने असम पर विजय हासिल की और उड़ीसा पर भी विजय हासिल की और इसको Pala Empire में शामिल किया, राइट। आगे बात करें, देखिए ये काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको याद रखना है। देखिए देवपाल से संबंधित है एक पिलर इंस्क्रिप्शन, बादल पिलर इंस्क्रिप्शन, ये संबंधित है आपका देवपाल से, तो आपको याद रखना है इसके बारे में। ये जो पिलर इंस्क्रिप्शन है ये बेसिकली एक अतिशयोक्तिपूर्ण एग्जाजरेटेड पिलर इंस्क्रिप्शन है। इसमें बताया गया है देवपाल की महानता के बारे में कि देवपाल कितने महान शासक हुए हैं, देवपाल कितने शक्तिशाली शासक हुए हैं, तो इसके बारे में इसमें बताया गया है, या फिर इसको कहें कि इसके बारे में हमें इस इंस्क्रिप्शन से पता चलता है। तो देखें, देखिए क्या पता चलता है हमें यहाँ से, हमें पता चलता है देवपाल के एम्पायर के बारे में, देवपाल के एम्पायर की जो सीमा थी उसके बारे में हमें पता चलता है। तो देखें, इससे पता चलता है कि जो देवपाल का एम्पायर है वो उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में विंध्याचल तक उसकी सीमा थी, राइट, और पूर्व में बंगाल की खाड़ी से लेकर पश्चिम में अरब सागर तक, राइट, उसकी सीमा थी किसकी, देवपाल के एम्पायर की, देवपाल के साम्राज्य की। तो आपको याद रखना है। आगे देखें, इस पिलर इंस्क्रिप्शन से हमें क्या पता चलता है और, तो देखें, देखिए इससे पता चलता है कि जो देवपाल है, देवपाल ने उत्कल जो कि आज का उड़ीसा है, इस पर विजय हासिल की और इसको अपने साम्राज्य में शामिल किया, राइट। आगे पता चलता है हमें इससे कि जो देवपाल है, देवपाल ने प्राग ज्योतिषा, प्राग ज्योतिषा मतलब जो आज का असम है, इस पर भी विजय हासिल की और इसको अपने साम्राज्य में शामिल किया, राइट। देखिए और क्या पता चलता है यहां से, यहां से पता चलता है कि जो देवपाल है उसने हुनों को भी पराजित किया है, राइट, और उसने गुज्जर प्रतिहाराज को पराजित किया है, उसने जो द्राविडाज हैं उनको भी पराजित किया है, राइट। तो देखिए ये जो पिलर इंस्क्रिप्शन है, बादल पिलर इंस्क्रिप्शन, इससे बेसिकली हमें पता क्या चलता है, इससे हमें पता चलता है देवपाल की महानता के बारे में कि वो कितना शक्तिशाली राजा था। तो देखें इतिहासकारों का ये मानना है कि जो पिलर इंस्क्रिप्शन है ये एग्जाजरेटेड है, राइट, अतिशयोक्तिपूर्ण है, लेकिन इसमें जितनी भी बातें लिखी हुई हैं इनको कंप्लीटली नकारा नहीं जा सकता है, पूर्ण रूप से इनको नकारा नहीं जा सकता है, तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं और कुछ बातें करते हैं देवपाल के बारे में। देखिए जो देवपाल था उसने बौद्ध धर्म को अपना संरक्षण प्रदान किया है, तो काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, भूलना नहीं है कि देवपाल ने बौद्ध धर्म को अपना संरक्षण प्रदान किया है, राइट। तो देखें देवपाल ने बहुत सारे मंदिरों और मोनेस्ट्रीज जो विहार हैं उनका निर्माण करवाया था मगध में, तो ये भी आपको याद रखना है। देखिए ये काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको आपको भूलना नहीं है। देखिए जावा के एक राजा हुए हैं जिनका नाम है शैलेंद्र, राइट, और जावा कहाँ है, जावा है इंडोनेशिया में। तो इंडोनेशिया के जावा, यहाँ के एक राजा है शैलेंद्र। शैलेंद्र राजा ने देवपाल के दरबार में एक एम्बेसडर को भेजा था, राइट, एक राजदूत को भेजा था। क्यों? क्योंकि ये चाहते थे कि जो देवपाल है वो इनको जमीन दान दे, और ये बेसिकली क्या चाहते थे, ये विहार का निर्माण करना चाहते थे, मोनेस्ट्री का निर्माण करना चाहते थे नालंदा में। तो ये आपको याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि भूलना नहीं है। अगर जो आपसे ये पूछा जाए कि पाल वंश के वो कौन से शासक हैं जिनके समय जो शैलेंद्र किंग है जावा के, उन्होंने एक एम्बेसडर को भेजा था, तो आपको बताना है देवपाल, राइट। आगे देखें, देखिए देवपाल ने विक्रमशिला यूनिवर्सिटी और नालंदा यूनिवर्सिटी, इनको संरक्षण प्रदान किया है, राइट। आगे देखें, देखिए ये भी काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको आपको भूलना नहीं है। देखिए एक बुद्धिस्ट पोएट हैं, बुद्धिस्ट कवि हैं जिनका नाम है वज्रदत्त, राइट। तो ये जो वज्रदत्त हैं ये देवपाल के दरबारी कवि हुए हैं, राइट। तो आपको याद रखना है कि जो वज्रदत्त हैं वो देवपाल के दरबारी कवि हुए हैं और वज्रदत्त की रचना का नाम है लोकेश्वर शतका। तो ये काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, भूलना नहीं है कि जो वज्रदत्त है एक बुद्धिस्ट पोएट हैं, ये देवपाल के दरबारी कवि हुए हैं, राइट। चलिए आगे चलते हैं और देखें, देखिए हम लोगों ने बात की थी विग्रहपाल की, इससे पहले हम लोगों ने यहाँ पर बात की थी। देखें, देखिए ये जो विग्रहपाल द्वितीय है इसका शासनकाल है 960 एडी से लेकर 988 एडी तक, राइट। देखिए इसके बाद में जो पाल वंश के शासक बनते हैं उनका नाम है महिपाल प्रथम, राइट। इनका शासनकाल है 988 एडी से लेकर 1038 एडी तक, राइट। तो देखिए इसके समय से पाल वंश का दूसरा चरण शुरू होता है जिसको कहा जाता है द्वितीय पाल साम्राज्य, राइट। क्योंकि इसके बाद में जो शासक बनेंगे वो अपनी खोई हुई प्रतिभा को पाने की कोशिश करेंगे। देखिए जैसे कि अभी हम लोगों ने बात की, राइट, कि देवपाल के बाद में जो चार या पांच शासक बनते हैं वो इतने योग्य शासक नहीं होते हैं, तो उनके समय जो पाल वंश है उसका पतन होना शुरू हो जाता है। लेकिन विग्रहपाल द्वितीय के बाद में जो शासक बनते हैं महिपाल प्रथम, जिनका शासनकाल है 988 एडी से लेकर 1038 एडी तक, इनके बाद में जो तीन या चार शासक बनेंगे तो ये कुछ शक्तिशाली राजा होंगे, ये कुछ शक्तिशाली शासक होंगे और इनके समय क्या होगा कि जो पाल एम्पायर ने अपनी प्रतिभा खो दी थी वो वापस से हासिल करने की कोशिश करेंगे, राइट। तो देखें महिपाल प्रथम के बाद में जो शासक बनते हैं उनका नाम है नयपाल, और नयपाल का शासनकाल है 1038 से लेकर 1055 एडी तक, राइट। इसके बाद में शासक बनते हैं विग्रहपाल तृतीय, राइट। और विग्रहपाल तृतीय का शासनकाल है 1055 एडी से लेकर 1072 एडी तक। और उसके बाद में शासक बनते हैं रामपाल। रामपाल का जो शासनकाल है वो है 1077 एडी से लेकर 1130 एडी तक। तो देखिए ये जो रामपाल है ये पाल वंश के अंतिम प्रभावशाली शासक थे, राइट। तो आपको याद रखना है कि जो रामपाल है जिनका शासनकाल 1077 एडी से लेकर 1130 एडी तक है, ये पाल वंश के अंतिम प्रभावशाली शासक थे। इनके पश्चात क्या होगा, इनके बाद में जो पाल वंश है उसका पतन आरंभ हो जाएगा, राइट। तो देखें, देखिए पाल वंश के पतन का जो काल है यह है आपका 1130 एडी से लेकर 1160 एडी तक, राइट। तो आपको याद रखना है इसके बीच में पाल वंश के जितने भी शासक बनेंगे वो अयोग्य शासक होंगे और उनके समय क्या होगा, पाल वंश का पूर्ण रूप से पतन हो जाएगा। देखिए इन शासकों में शामिल है आपका कुमारपाल, मदनपाल, गोविंदपाल। तो ये कुछ शासक हैं, राइट, जो कि बनेंगे आपके 1130 से लेकर 1160 के बीच में, और इन्हीं के समय जो पाल वंश है वो पूर्ण रूप से समाप्त हो जाएगा। और पाल वंश के जो अंतिम शासक हैं उनका नाम होगा गोविंद पाल। तो आपको याद रखना है गोविंद पाल जो है वो पाल वंश के अंतिम शासक हैं। तो देखिए यहाँ पर हम लोगों ने बात की है पाल वंश के शासकों के बारे में। इनमें से आपको देवपाल के बारे में याद रखना है। इससे संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हम लोगों ने डिस्कस किए ये आपको याद रखने हैं, भूलना नहीं है। जैसे कि अगर आपसे पूछा जाए कि जो बादल पिलर इंस्क्रिप्शन है वो किससे संबंधित है, तो आपको बताना है देवपाल से, राइट। देवपाल के समय ही जो जावा के किंग है शैलेंद्र, इन्होंने एक राजदूत को भेजा था। ये क्या चाहते थे? ये नालंदा में एक विहार का निर्माण करना चाहते थे। तो उनसे अनुमति मांगने के लिए शैलेंद्र ने क्या किया था, अपने राजदूत को भेजा था देवपाल के दरबार में। तो ये भी आपको याद रखना है। एक ये फैक्ट काफी इंपॉर्टेंट है कि एक बुद्धिस्ट पोएट है जिनका नाम है वज्रदत्त, राइट, जिनकी रचना का नाम है लोकेश्वर शतका। तो ये जो है वज्रदत्त जो है वो देवपाल के ही दरबारी कवि थे, आपको याद रखना है। तो देखिए ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको भूलने नहीं है। तो देखिए इस डिस्कशन में इतना ही, इससे आगे का डिस्कशन हम लोग कंटिन्यू करते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम लोग बात करेंगे कंट्रीब्यूशन ऑफ द Palas के बारे में कि जो Palas हैं उनका क्या योगदान रहा है, इनके एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम के बारे में हम लोग बात करेंगे, इनका जो प्रशासनिक योगदान रहा है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे, राइट, इनका जो इकोनॉमिक सिस्टम है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे, इनके सोशल सिस्टम के बारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं, राइट, इनका जो कल्चर सिस्टम है इनके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो ये सब हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इससे नेक्स्ट वीडियो में। सो बने रहिएगा साथ। Thank you.